नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है MBN Network पे। अब देखिए, दिल्ली पुलिस ने एक एफआईआर दर्ज की है तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी के खिलाफ और उनको समन भी भेजा है फेक वीडियो के सिलसिले में। लेकिन हम फिलहाल बात करेंगे दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के बारे में और वहीं के दिल्ली सरकार के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia के बारे में। तो एक बार फिर से इनके मंसूबों पर पानी फिर गया है। आप नेता और पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia को अदालत से एक बार फिर से करारा झटका लगाया और arvind kejriwal, उनके सामने तो supremecourt ने ऐसे ऐसे सवाल रख दिए हैं कि जवाब देते नहीं बन रहा। यानी कि दिल्ली के सीएम और डिप्टी सीएम दोनों के जो सपने थे, जो मंसूबे थे, उन पे पानी फेर दिया है अदालती कार्रवाई ने। पहले बात करते हैं Manish Sisodia के बारे में। दिल्ली एक्साइज पॉलिसी के मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने आप नेता Manish Sisodia की दूसरी रेगुलर जो जमानत याचिका थी उसे खारिज कर दिया है और उनकी जमानत का cbi और ed ने दोनों ने ही विरोध किया था। उन्होंने मुकदमे में देरी के आधार पर जमानत मांगी थी। लॉजिक देखिए आप इनका। खैर, लोकतंत्र में हर व्यक्ति को ये अधिकार दिया गया है, तो उन्होंने उसी अधिकार का प्रयोग किया। हालांकि ये लोग हमेशा ये शोर मचाते हैं कि लोकतंत्र खतरे में है। अगर लोकतंत्र खतरे में होता तो ये छोटी-छोटी बातों, बातों पर और छोटे-छोटे लॉजिक को आगे रख करके जमानत नहीं मांगते होते। तो उन्होंने मुकदमे में देरी को आधार बना करके जमानत मांगी थी और उनकी पिछली जमानत अर्जी भी पिछले साल कोर्ट ने खारिज कर दी थी। और आपको पता है कि फरवरी में, फरवरी 2023 को सिसोदिया को गिरफ्तार किया गया था और जमानत का विरोध करते हुए जांच एजेंसी ने ये कहा था कि सिसोदिया का घोटाले में बहुत ही प्रमुख रोल है, इसलिए इनको जमानत नहीं दी जानी चाहिए। और सिसोदिया सबूतों के साथ छेड़छाड़ भी कर सकते हैं, गवाहों को भी प्रभावित कर सकते हैं। ऐसा संदेह होना, ऐसा शुबा होना बहुत लाजमी सा है, क्योंकि शराब घोटाले में आप देखिए केवल और केवल दिल्ली के मुख्यमंत्री ने 170 आईफोन जलाए हैं। अब आप उनके माइंडसेट का को इमेजिन करिए कि वो कितने चालाक हैं। उनको पता है कि अगर डिस्ट्रॉय किया, कहीं फेंका समुंदर में, खाई में, तो वो मिल जाएगा, क्योंकि उसको कहते हैं आईफोन। इसलिए उन्होंने सोचा कि सबूत को जड़ से मिटाने के लिए this is the best way कि आप जो आपके पास जो 170 आईफोन है उनको जला दीजिए, और उन्होंने जला दिया। अब अब बड़ी कोशिश की जा रही है, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था, एप्पल के मुख्यालय में कैलिफोर्निया में एप्पल के लोगों से बातचीत हुई है, लेकिन वो उनकी अपनी पॉलिसीज़ होती हैं, वो अपने कस्टमर को सबसे पहले देखते हैं, बाकी किसी लिटिगेशन से उनको कोई मतलब नहीं होता कि अगर उनके फ़ोन में जो डाटा है वो अगर मिल जाए तो सारा केस एकदम खुला रह जाएगा और फिर ये जो लॉजिक बता रहे हैं वो भी इन्हें बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कौन? Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी के जो लोग इस समय जेल के अंदर हैं, कुछ जमानत पर हैं। और इसी मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को भी गिरफ्तार किया गया, जो इस समय तिहाड़ की जेल में बंद है। अदालत ने Arvind Kejriwal और भारत राष्ट्र समिति बीआरएस की नेता के कविता को 7 मई तक न्यायिक हिरासत में भेजा था। अब यही तारीख केजरीवाल के लिए भी है। अब ed ने बहुत सारे आरोप लगाए हैं आम आदमी पार्टी के द्वारा जो शराब घोटाला किया गया है उसको लेकर के, इसलिए इन लोगों की जमानतों में बहुत टाइम लग रहा है। कैसे कैसे करके संजय सिंह को जमानत मिली है कई सारी शर्तों के साथ। वो अलग बात है कि वो उन शर्तों को इस समय भूल गए हैं। खैर कोई बात नहीं, उनको याद दिलाना भी कोर्ट को आता है। फिलहाल बात करते हैं Arvind Kejriwal की। तो ed ने ये आरोप लगाया है कि केजरीवाल की आम आदमी पार्टी शराब घोटाले में जो अपराध से अर्जित की गई थी आय, उसका सारा फायदा लिया है केजरीवाल ने और आम आदमी पार्टी ने। तो इसका मतलब केजरीवाल भी आरोपी हैं और आम आदमी पार्टी भी आरोपी है। ed और cbi ने ये कहा है कि आबकारी नीति को संशोधित करते समय अनियमितताएं की गई थी और जो लाइसेंस धारक थे, कारोबारी थे, उनको गलत तरीके से फायदा पहुंचाया गया। लाइसेंस शुल्क माफ कर दिए गए या फिर कम कर दिए गए और एल वन लाइसेंस को सक्षम प्राधिकारी की मंजूरी के बिना उसको चला दिया, यानी कि उसको विस्तारित कर दिया।
अब अब क्या होता है आगे, मंगलवार को supremecourt में सुनवाई होती है, क्योंकि इस समय arvind kejriwal तिहाड़ जेल में हैं। अच्छा, उनकी गिरफ्तारी को लेकर के भी आ, दो जगहों पे याचिका याचिकाएं दी गई हैं उनको गिरफ्तारी को लेकर के। तो सोमवार को भी इसमें सुनवाई हुई थी, मंगलवार को भी इसमें सुनवाई हुई। ed के वकील एस राजू से कई सारे सवाल पूछे गए, लेकिन उन्होंने अपना जो मेन लॉजिक दिया, उन्होंने कहा कि इस पूरे मामले में वो आम आदमी पार्टी को भी आरोपी बनाने वाले हैं, यानी कि पार्टी बनाने वाले हैं। इसलिए इस मामले में जो लोग भी इस समय हिरासत में हैं उनको किसी भी कीमत पे जमानत दी, नहीं दी जा सकती और उनकी गिरफ्तारियां बिल्कुल जायज़ हैं। अब उन्होंने उत्पाद शुल्क नीति घोटाले से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामले में arvind kejriwal की गिरफ्तारी, जिसको वो चुनौती दे रहे हैं, इस पर मे भी हो सकता है कि सुनवाई शुक्रवार को हो। मंगलवार को सुनवाई हुई थी, अब शुक्रवार को सुनवाई हो सकती है। और इससे पहले जैसा कि मैंने बताया, सोमवार को जिस समय सुनवाई हुई थी उस समय कोर्ट ने केजरीवाल के वकील से ये पूछा था कि आपने ट्रायल कोर्ट के सामने याचिका दायर क्यों नहीं की थी। अब यहाँ पर बहुत बड़ा पेच है। उनके जो लीगल टीम है उसके जो लीडर हैं अभिषेक मनु सिंघवी, उन्होंने कहा कि इसकी बहुत सारी वजहें हैं, उसमें एक वजह ये है कि ये गिरफ्तारी ही अवैध है। अब यहाँ से कहानी में दिलचस्प पेच चलता है। गिरफ्तारी अवैध है, सम्मन अवैध है, बस arvind kejriwal कट्टर ईमानदार है, दुनिया सारी बेईमान है। अगर सम्मन को मान लिया होता, जो जानकार लोग हैं ना कानून के, और ये ed और cbi के जो मामलों में जो समझ रखते हैं, उनका ये कहना है कि अगर इन्होंने सम्मन की रिस्पेक्ट की होती तो हो सकता है कि जांच एजेंसी इतनी इरिटेट नहीं होती, आज arvind kejriwal का ये हश्र नहीं होता, जेल की सलाखों के पीछे नहीं होते। लेकिन होना वही होता है जो ईश्वर को मंजूर होता है, क्योंकि वही फिर बुद्धि हर लेता है। तो शायद से उस समय जब arvind kejriwal को सम्मन दिए जा रहे थे तो अब हो सकता है उस समय उनकी बुद्धि काम ना कर रही हो या ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रही हो। उन्होंने नौ सम्मन, अब आप कहेंगे कि मैं हर बार आपको बताती हूँ नौ सम्मन, नौ सम्मन अगर मान लिए होते, नौ सम्मन क्या, तीसरे चौथे सम्मन पे ही अगर वो ed के सामने चले गए होते तो आज जेल की सलाखों के पीछे कतई नहीं होते।
अब अब ये देखिए कि अब वो बार-बार ये कह रहे हैं कि उनकी गिरफ्तारी नाजायज़ है, अवैध है। जिस तरीके से वो ईडी के समन्स को बताते थे कि ये अवैध है। हालांकि उनके वकील का ये कहना है, मनु सिंघवी का ये कहना है कि उन्होंने हर समन का जवाब दिया। अब अगर जवाब दिया होता तो इतना सारा मामला, इतना सारा रायता केजरीवाल ने नहीं फैलाया होता, जिसमें वो बहुत माहिर हैं। दिल्ली के शराब नीति घोटाले में फंसे हुए दिल्ली के सीएम arvind kejriwal ने supremecourt में जो याचिका दायर की है, उससे पहले की थोड़ी सी बात आपको बता दूं। सेम याचिका, सेम लॉजिक हाई कोर्ट में भी दाखिल गई की गई थी ये याचिका, लेकिन काफ़ी सोचने, समझने, विचारने और सब दलीलों को सुनने के बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा था कि ये गिरफ्तारी, यानी कि arvind kejriwal की गिरफ्तारी जायज़ है। अब जब दिल्ली हाई कोर्ट ने ये कह दिया तो बड़े मायूस हो गए थे उनकी लीगल टीम भी और arvind kejriwal भी। अब अगली कोर्ट में उनको पहुंचना ही था, ऑब्वियसली हर व्यक्ति को हक है supremecourt जाने का, तो arvind kejriwal भी supremecourt में पहुंचे हुए हैं और सोमवार को उनकी सुनवाई हुई थी। काफ़ी सारे सवाल जवाब पूछे गए थे उनकी लीगल टीम से, लेकिन मंगलवार को भी उनकी लीगल टीम से काफ़ी सारे सवाल जवाब पूछे गए, लेकिन मंगलवार को ईडी से कुछ बातें पूछी गई थी और उनका उन्होंने जवाब दिया और केजरीवाल के सामने भी, केजरीवाल के जो लीगल टीम है उनके सामने भी कुछ सवाल रखे गए थे, जिस पर उनका ये कहना था कि उनकी जो राजनीतिक पार्टी है उसको ख़त्म करने की साजिश है सरकार की। अब आप देखिए, समझिए इस बात को। मैंने अपनी पिछली वीडियो में ये कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहली बार पहली बार arvind kejriwal के मामले में अपना वक्तव्य दिया। वो भी उन्होंने तब दिया जब वो कहीं पे इंटरव्यू दे रहे थे, क्योंकि arvind kejriwal ने जो किया है वो कभी भारतीय इतिहास में नहीं हुआ। यानी कि कोई भी मुख्यमंत्री जेल से सरकार नहीं चला सकता और arvind kejriwal इस बात पे एडामेंट हैं कि वो जेल से ही सरकार चलाएंगे। तो ऑब्वियसली ये सवाल बनता है, प्रधानमंत्री जी से ये सवाल किया गया कि क्या ये किसी गलत परंपरा को बढ़ाने की दिशा दी जा रही है? तो उन्होंने बहुत अच्छा सा एक उसका जवाब दिया कि हमारे जो नेता हैं उनमें इतनी नैतिकता की कमी नहीं है। आई I mean mean, वो ये कहना चाह रहे हैं कि कोई जीत जिद्दी और ढीठ हो सकता है, लेकिन अंततः वो संविधान का सम्मान करता है। और संविधान में ये नहीं कहा गया है कि आ, कोई भी जो मंत्री, संतरी, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, ज़रूरी नहीं है कि वो इस्तीफा दे करके ही जेल जाए। लेकिन हर जो मुख्यमंत्री हैं या कोई भी मंत्री हैं, जब भी जेल गए, इनके ही दो मंत्री गए हैं, इस्तीफा दे करके गए हैं, लेकिन arvind kejriwal को इस्तीफा नहीं देना है, क्योंकि वो अभी तक इस गलतफहमी में है कि उनकी गिरफ्तारी नाजायज़ है। लड़ाई इसी बात की हो रही है। और मंगलवार को जो सुनवाई हुई वो भी इस नाजायज़ और जायज़ के चारों तरफ घूमती रही। अब जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ याचिका पे जो कि सुनवाई कर रही है, सोमवार को भी सुनवाई होती है, मंगलवार को भी सुनवाई होती है। और जो arvind kejriwal की जो टीम है वो इस बात पे एडामेंट है कि गिरफ्तारी अवैध है, इसलिए उन्होंने जमानत के लिए कहीं भी अप्लाई नहीं किया। अब आप बात समझिए कि अगर वो जमानत के लिए अप्लाई करते हैं तो इट मीन्स गिरफ्तारी सही है, ये सोच के उन्होंने जमानत के लिए कहीं अप्लाई नहीं किया है। और supremecourt ने ये एक सवाल रख दिया कि आपने जमानत के लिए कहीं अप्लाई क्यों नहीं किया, निचली अदालत में आपने अप्लाई क्यों नहीं किया। इस सवाल का जवाब बहुत सारे मतलब लिए हुए हैं और इसी सवाल के जो जवाब हैं उसके चारों तरफ इस समय supremecourt में arvind kejriwal की याचिका पे सुनवाई चल रही है और अगली जो सुनवाई है वो शुक्रवार को हो सकती है। तो कुल मिलाकर के दोनों ही CM, deputy CM and CM, deputy CM तो पूर्व हो गए अब, क्योंकि उनसे तो रिजाइन ले लिया गया था, लेकिन सीएम अभी भी सीएम बने हुए हैं। और देखिए एक बात और जोड़ दूं मैं इसमें, बहुत सारे कामों की पेंडेंसी हो रही है दिल्ली सरकार में। मतलब दिल्ली सरकार जस्ट लाइक धीरे-धीरे होता है ना कि अगर आपके ऊपर कोई आपको कंसेंट देने वाला ना हो, ये सब नियम होते हैं। अगर वो नियम ना चलें और फाइलें रुकनी शुरू हो जाएं तो कामकाज भी रुकने शुरू हो जाते हैं। लेकिन arvind kejriwal इस बात पे एडामेंट है कि वो वो रिजाइन नहीं करेंगे, इस्तीफा नहीं देंगे, क्योंकि उनकी जो गिरफ्तारी है वो अवैध है। अब शुक्रवार को देखना बड़ा दिलचस्प होगा। आप ये देखिए कि इनके जो शराब घोटाले के लोग हैं उनको जमानत नहीं मिल रही। Manish Sisodia पिछले डेढ़ साल से आई मीन सवा साल हो गया, क्योंकि उनकी लास्ट ईयर शुरुआत में ही 2023 में गिरफ्तारी हो गई थी, शायद से फरवरी में। और अब देखिए उनको सवा साल के करीब हो गया, उनको जमानत नहीं मिली और तभी से वो जमानत के लिए प्रयासरत हैं। और इन उन्हीं की जमानत अर्जी के दौरान ही ये कोर्ट को बताया गया था कि हम इनकी जमानत इसलिए नहीं होने दे रहे क्योंकि ये सबूतों के साथ छेड़छाड़ करेंगे। दूसरा, आम आदमी पार्टी भी इस पूरे शराब घोटाले में पार्टी बनने जा रही है। ये बड़ा लॉजिक है और ये लॉजिक जो है ये arvind kejriwal की गिरफ्तारी को जो ये कह रहे हैं ना कि ये जायज़ है नाजायज़ है, इसमें भी देखिए हर्डल बनने वाली है। तो ये सब देखना शुक्रवार को बड़ा दिलचस्प होगा। आप लोगों ने मेरे साथ मेरा पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एंड जैसा कि मैं आपसे हर बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए एंड जो बेल आइकन लगा हुआ है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि जो मेरे नोटिफिकेशन है आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।